Hello students, welcome back to organized knowledge channel. आज की वीडियो में बच्चों डिस्कस करेंगे worksheet number 32 for class 7 social science की worksheet है जो आपके लिए 8 फरवरी 2021 के लिए शेड्यूल की गई है डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की ओर से। worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे रेड बटन है जिसको आपको प्रेस करना है। So let's start. Devotional path to the divine. So इसमें worksheet में जो है आज जो हम चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं वो क्या है, devotional path to the divine, यानी ईश्वर से किस किस तरह से अलग अलग तरह से अनुराग प्रेम जो है लोगों का था वो सब हम पढ़ेंगे। Dear students, we have studied in class 6 that history is not studying the history of king or queen. कि जो हिस्ट्री होती है वो केवल राजा रानी की कहानियाँ नहीं होती, but of common man, monuments, literature etcetera also form part of history. लेकिन जो कॉमन मैन होते हैं उनसे रिलेटेड बातें, ठीक है, मॉन्यूमेंट्स यानी जो स्मारक हैं, ठीक है, लाइक कुतुब मीनार, लिटरेचर है, साहित्य जो होता है बेटा वो सभी हिस्ट्री का पार्ट होता है। We will study a particular period of history of Hindi literature, ठीक है, भक्ति काल, devotional period through various worksheet on this chapter. तो इसमें हम अलग अलग जो है worksheet इसमें पढ़ेंगे और इसमें हम पूरा भक्ति काल इसको पढ़ने वाले हैं। We will try to find out how the lives of sant, writer, philosopher, women and different section of society during this period. और इसमें हम जो अलग अलग संत थे, लेखक थे और जो वुमेन थी, ठीक है, अलग अलग जाति धर्म के लोग थे, उन सब का जीवन काल कैसा था वो सब हम पढ़ेंगे। What was their thoughts on different ways of life and philosophy, और उनका जो फिलॉसफी है, उनका जीवन जीने का क्या तरीका था, क्या उनका नज़रिया था, वो सब हम इसमें जानेंगे। The 7th to 9th century saw the emergence of new religious movement. तो देखिए जो 7th century, 7th से 9th century के बीच, ठीक है, कुछ नए न्यू रिलीजियस मूवमेंट वो जो है क्या हुए, एमर्ज हुए, यानी उनका जन्म हुआ। Led by the Nayanars. Nayanars जो है वो कौन होते हैं, यानी कुछ संतों ने जो है एक तरह से संत उभर कर आए और उसमें दो कैटेगरी थी, एक कैटेगरी थी नयनार की और दूसरी कैटेगरी थी अलवार की। तो जो नयनार थे वो संत थे डिवोटेड टू शिवा, यानी जो शिवा को मानते थे, शिवा को वो पूजते थे। और दूसरे कौन से थे, दूसरे थे अलवार। अलवार संत डिवोटेड टू विष्णु, जो किसको पूजते थे, जो विष्णु को पूजते थे। They preached ardent love of Shiva और Vishnu as the path to salvation. और उन्होंने क्या बताया कि जो शिव और विष्णु को जो उनसे प्रेम करेंगे, उनको अगर सच्चा प्रेम करते हैं भगवान विष्णु को, शिव को, वही क्या है, उनके लिए मुक्ति का मार्ग है, ठीक है। उसके बाद देखिए, they drew upon the ideals of love and heroism as found in the Sangam literature, ठीक है। तो उन्होंने जो है क्या किया, उन्होंने जो संगम लिटरेचर है, ठीक है, वो संगम लिटरेचर जो है क्या है, that is the earliest example of Tamil literature. Tamil literature का एक पहला उदाहरण है वो, compose during the early centuries of the common era and blended them with the values of bhakti. तो उन्होंने क्या किया, जो लव और हीरोइज्म यानी प्यार है, हीरोइज्म यानी वीरता जो होती है, शूरवीरता, उनको किसके साथ ब्लेंड किया, ब्लेंड यानी मिक्स करना, भक्ति के साथ। यानी जो भक्ति है और जो लव है, हीरोइज्म है, ये सारे के सारे जो है उन्होंने भक्ति के मूल्यों में क्या किया, समावेश कर दिया। नेक्स्ट देखिए, Nayanar and Alvar went from place to place composing exquisite poem in the praise of the deities enshrined in the village they visited and set them to music. जो ये नयनार और अलवर थे बेटा, ये जो है एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक घूमते रहते थे, ठीक है। और जहाँ पर भी ये जैसे कहीं पर भी जाते थे तो वहाँ पे लोग देखिए हर जगह अलग अलग भगवान को मानते हैं। और पहले तो कोई अर्थ को पूजता था, कोई सन को भगवान मानता था, पेड़ों को भगवान मानते थे, नेचर जो है नेचर को भगवान मानते थे। तो जहाँ पर भी जाते और लोगों के जैसा भी धर्म होता, जैसे भी उनकी मान्यताएं होती, उसके अकॉर्डिंग ही वो लोग जो है, जो ये नयनार और अलवर थे, ये उनके अकॉर्डिंग ही वहाँ पर पोएम बनाते और उनको म्यूजिक जो है देते थे, यानी उनको म्यूजिकल करते थे। There is a famous saying about bhakti related to its coming from south to north. और एक फेमस जो है कहावत है भक्ति से रिलेटेड, ठीक है, that related to coming from south to north, कि किस तरह से साउथ से नॉर्थ में जो है क्या आया, भक्ति का उदय हुआ, ठीक है। यानी भक्ति का उदय कहाँ से हुआ, नॉर्थ टू साउथ, ठीक है। तो इसमें बताया गया साउथ टू नॉर्थ हुआ, तो ये बताया गया है Bhakti was born in the southern India. Bhakti का जो बॉर्न हुई थी भक्ति, वो कहाँ पर हुई थी, वो सदर्न इंडिया में हुई थी। And it was brought to north by Ramanand. और उत्तर में इसको कौन लेकर आया, नॉर्थ साइड इसको कौन लेकर आया, रामानंद जो है वो भक्ति को लेकर आए फ्रॉम साउथ टू नॉर्थ। तो ऐसा इसमें बताया गया है। सो बेटा अब देखिए नयनार जो है आपने पढ़ा, नयनार कौन थे, these sant were devoted to Shiva. Nayanar वो थे जो शिवा को डिवोटेड थे, जो शिवा की पूजा करते थे, भगवान शिव को मानते थे। There were 63 Nayanar. Total Nayanar कितने हैं, 63 थे। नेक्स्ट देखिए Alvar, these sant were devoted to Vishnu. तो जो ये संत थे ये विष्णु को डिवोटेड थे, यानी विष्णु की पूजा करते थे, उनको मानते थे। There were 12 Alvar. तो कितने अलवर कितने थे, वो 12 थे। नेक्स्ट है एक्टिविटी 1 दी गई है, study the composition of Manikka Sagar given in the text book Our Past 2 and state how has the poet describe his relationship with the deity. तो आपको क्या करना है बेटा, ये आपके लिए एक एक्टिविटी है। आपको जो आपकी बुक है, बुक कौन सी, our pass second, उसमें आपको मणिक्का सागर की रचना जो है, ठीक है, वो दी गई है, कंपोजिशन दिया गया है, उसको आपको अच्छे से पढ़ना है। और आपको यहाँ पर जो पोएट है उन्होंने अपना रिलेशन गॉड के साथ, डेटी यानी गॉड के साथ जो रिलेशन दिया गया है उसको आपको लिखना है। तो ये एक्टिविटी आप खुद से करेंगे। अब देखिए क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं, स्टेट वेदर ट्रू और फॉल्स। तो ट्रू फॉल्स आपको बताना है। तो फर्स्ट दिया गया है Bhakti was started in the southern India. तो बिल्कुल ठीक है, हमने पढ़ा ना ऊपर अभी, Bhakti was born in the southern India, तो ये जो है राइट है। भक्ति की शुरुआत कहाँ हुई थी, सदर्न इंडिया में हुई थी, तो ये राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए सेकंड है there were 12 Nayanar. तो बेटा नयनार कितने थे, there were 63 Nayanar, हमने अभी पढ़ा, तो ये क्या हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, 63 नयनार हैं, 12 तो हमारे अलवर थे। नेक्स्ट देखिए third one, Alvar were devoted of Vishnu. तो अलवर जो है वो किसको पूजते थे, विष्णु को पूजते थे, बिल्कुल ठीक है। नयनार वो शिवा को पूजते थे, अलवर विष्णु को पूजते थे, तो ये हमारा आंसर बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो इनको आप अपनी कॉपी में कर लेंगे और worksheet कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाएंगे। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। And thanks for watching students, have a nice day.